3i आपको मिलता है आठ हज़ार में और Realme 3 Pro आपको मिलता है इससे छः हज़ार रुपये महंगा चौदह हज़ार में। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या क्या कमियां हैं और आपके लिए सबसे बढ़िया कौन सा रहेगा और छह हज़ार रुपये का फर्क होने की वजह से आपको इन दोनों मोबाइल्स में क्या क्या फर्क देखने को मिलता है। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं अगर आप आठ हज़ार रुपये थ्री आई पे खर्च करते हैं तो उसके साथ आपको क्या क्या मिलता है। तो सबसे पहले आपको रखा हुआ मिलता है ये मिनी बॉक्स, जिसमें लगा हुआ मिलता है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिलते हैं कुछ यूजर मैनुअल और एक मिलता है कवर। कवर की क्वालिटी आपको इस मोबाइल के साथ बहुत बढ़िया मिलती है। इसी के साथ इस मोबाइल की डिस्प्ले पर आपको स्क्रीन गार्ड भी पहले से ही लगा हुआ मिलता है, ये इसमें खूबी है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको रखी हुई मिलती है ये डेटा केबल। इस डेटा केबल की लेंथ और क्वालिटी आपको दोनों ही बहुत अच्छी मिलती है रेट के हिसाब से, लेकिन इस मोबाइल के साथ आपको USB to micro USB cable ही मिलती है। टाइप सी केबल का सपोर्ट इसमें आपको नहीं मिलता, लेकिन ये इतनी बड़ी कमी नहीं है क्योंकि इसका रेट काफ़ी कम है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है ये व्हाइट कलर के अंदर काफ़ी बड़ा सा चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव what to ampere का। तो एक नॉर्मल ही चार्जर मिलता है आपको आठ हज़ार रुपये के हिसाब से इस मोबाइल के साथ। तो ये सारा सामान तो आपको मिलता है इस मोबाइल के साथ सिर्फ आठ हज़ार में। चलिए देखते हैं अगर आप छः हज़ार रुपये और ज़्यादा खर्च करते हैं तो चौदह हज़ार में रियलमी के थ्री प्रो के साथ आपको क्या क्या मिलता है। तो इस मोबाइल के बॉक्स की भी पैकिंग आपको बिल्कुल वैसी ही मिलती है। इसमें भी सबसे पहले आपको मिनी बॉक्स रखा हुआ मिलता है, जिसमें लगा हुआ मिलता है पीछे की तरफ एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर की तरफ रखे हुए मिलते हैं वैसे ही यूजर मैनुअल और एक मिलता है कवर। कवर की क्वालिटी भी आपको इस मोबाइल के साथ बिल्कुल वैसी ही मिलती है, कोई खास फर्क नहीं है। और इसकी डिस्प्ले पे भी आपको स्क्रीन गार्ड लगा हुआ मिलता है Realme 3i की तरह। बाद में रखा हुआ मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, इसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको रखी हुई मिलती है ये डेटा केबल। इस डेटा केबल की लेंथ और क्वालिटी आपको और भी ज़्यादा बढ़िया मिलती है रेट में फ़र्क होने की वजह से, लेकिन कमी यह है इस मोबाइल के साथ आपको टाइप सी केबल नहीं मिलती। ये इस मोबाइल में कमी है क्योंकि इसका रेट चौदह हज़ार है, तो इस मोबाइल में आपको टाइप सी केबल मिलती तो काफ़ी अच्छा रहता। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है ये व्हाइट कलर के अंदर चार्जर। दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट तो मिलता है, इसी के साथ इस मोबाइल के बॉक्स के अंदर ही आपको एक फास्ट चार्जर मिलता है। ये एक वूक चार्जर है। तो इस मोबाइल के अंदर ये फर्क आपको देखने को मिलता है, इस मोबाइल के साथ आपको फास्ट चार्जर मिलता है जो Realme 3i के साथ नहीं मिलता। तो ये सारा सामान आपको मिलता है चौदह हज़ार में Realme 3 Pro के साथ। तो देखा जाए तो दो चीज़ों में ही फर्क है, एक तो चार्जर के अंदर, दूसरा डेटा केबल के अंदर। बाकी सब सामान आपको बिल्कुल वैसे ही मिलता है जो आपको आठ हज़ार में Realme 3i के साथ मिलता है। तो चलिए बात कर लेते हैं हम सबसे मेन चीज़ मोबाइल के डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलता है बहुत ही ज़्यादा बढ़िया डिज़ाइन। Realme 3 Pro में आपको मिलता है बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी लुक, आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इस मोबाइल के बैक पैनल पर बहुत बढ़िया लग रही है। वहीं दूसरी तरफ Realme 3i में आपको मिलता है डायमंड लुक। इसके अंदर आपको दो कलर मिलते हैं, ऊपर से पिंक और नीचे से ब्लू। तो डिज़ाइन में ये दोनों ही बहुत अच्छे हैं। इसके अलावा बात करें कैमरे के बारे में तो Realme के 3i में आपको पीछे दो कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा है दो मेगापिक्सल का और इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है आठ मेगापिक्सल का। वहीं Realme के 3 Pro में आपको पीछे दो कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला है सोलह मेगापिक्सल का, दूसरा है पाँच मेगापिक्सल का और इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है पच्चीस मेगापिक्सल का।
रेट के हिसाब से दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको कैमरे की परफॉर्मेंस नॉर्मल ही मिलती है। वैसे ज़्यादा अच्छा Realme 3 Pro है कैमरे के अंदर क्योंकि इसका रेट ज़्यादा है। बाकी आप कंप्लीट डिज़ाइन देख सकते हैं किसका आपको ज़्यादा पसंद आया, ये चीज़ आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। इन दोनों मोबाइल्स में वैसे ज़्यादा अच्छा डिज़ाइन है Realme 3i का, क्योंकि Realme 3i के बैक पैनल पर स्क्रैचेस देखने को आपको बहुत कम मिलते हैं Realme 3 Pro से। तो डिज़ाइन में मुझे Realme 3i ज़्यादा अच्छा लगा। बाकी डिस्प्ले के बारे में बात करें तो Realme 3i में आपको डिस्प्ले मिलती है 6.22 इंचज़ की और Realme के 3 Pro में आपको डिस्प्ले मिलती है 6.3 इंचज़ की। तो डिस्प्ले साइज़ में तो सिर्फ हल्का सा ही फर्क है, आपको Realme 3 Pro में थोड़ी सी बड़ी डिस्प्ले मिलती है। बाकी यूजर इंटरफेस दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको बिल्कुल एक जैसा ही मिलता है। आप ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। तो चलाने में तो ये दोनों मोबाइल्स अंदर से बिल्कुल एक जैसे ही हैं, लेकिन डिस्प्ले के अंदर जो आपको क्वालिटी मिलती है, कलर्स मिलते हैं, वो और भी ज़्यादा अच्छे मिलते हैं Realme 3 Pro में, क्योंकि इसके अंदर आपको रेट ज़्यादा मिलता है। करीब से मैं आपको इन दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले दिखा देता हूँ। दोनों ही मोबाइल्स के डिस्प्ले में आपको एक छोटी नॉच भी मिलती है जिसका लुक काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसके अलावा दोनों मोबाइल्स के डिस्प्ले में आपको एजिस बेजल्स भी बहुत कम मिलते हैं और इस चीज़ में ये दोनों ही मोबाइल्स लगभग बराबर ही आपको मिलते हैं। बाकी डिस्प्ले के अंदर जो क्वालिटी है, डिस्प्ले में जो कलर्स हैं, तो वो रेट में ज़्यादा फर्क होने की वजह से आपको Realme 3 Pro की डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी मिलती है Realme 3i से। बाकी 8000 के हिसाब से अगर देखा जाए तो Realme 3i की भी डिस्प्ले काफ़ी सही है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को तो आपको दोनों में सिम की ट्रे मिलती है। अच्छी चीज़ यह है दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। उसी के ठीक नीचे दिए गए हैं वॉल्यूम के बटन्स। नीचे की तरफ आपको दोनों मोबाइल्स में चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर, माइक और हेडफोन जैक दिया गया है। राइट साइड पर आप देखेंगे तो आपको पावर के बटन्स मिलते हैं और ऊपर की तरफ से आपको दोनों मोबाइल्स में बिल्कुल प्लेन लुक दिया गया है। Realme 3 Pro में आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक भी मिलता है ऊपर की तरफ। बाकी 8000 में Realme 3i में आपको मिलती है तीन जीबी की रैम और बत्तीस जीबी की इंटरनल स्टोरेज और Realme 3 Pro में 14000 में आपको मिलती है चार जीबी की रैम और चौंसठ जीबी की इंटरनल स्टोरेज। Realme 3i में आपको बत्तीस जीबी में से मिलती है उन्नीस जीबी फ्री और Realme 3 Pro में आपको मिलती है चौंसठ जीबी में से साढ़े छियालीस जीबी के आसपास फ्री। तो तकरीबन आपको अट्ठाईस जीबी ज़्यादा मिलती है Realme 3 Pro के अंदर Realme 3i से, क्योंकि छः हज़ार का फ़र्क है। इसके अलावा इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिलता है, एंड्रॉइड पाई। ये खूबी आपको दोनों में मिल जाती है। रिसेंट एप्लीकेशन की विंडोज़ में आपको दिखा देता हूँ, दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको प्रॉपर बड़ी विंडोज़ देखने को मिलती हैं, तो इस चीज़ में ये दोनों ही बहुत अच्छे हैं। इसके अलावा बात करें बैटरी के बारे में तो Realme 3i में आपको मिलती है चार हज़ार दो सौ तीस एम एच की बैटरी और Realme 3 Pro में आपको मिलती है चार हज़ार पैंतालीस एम एच की बैटरी। बैटरी बैकअप दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको आराम से एक दिन का मिल जाता है। बैटरी के अंदर ये दोनों ही बहुत अच्छे हैं, लेकिन रेट के हिसाब से अगर देखा जाए तो इसमें Realme 3i ज़्यादा अच्छा है क्योंकि इसका रेट सिर्फ आठ हज़ार रुपये ही है और इसके अंदर आपको Realme 3 Pro जैसी ही बैटरी मिलती है और उससे थोड़ी सी और बेटर, और इसका रेट भी छः हज़ार रुपये कम है। इसके अलावा बात करें प्रोसेसर के बारे में तो Realme 3i के अंदर आपको मिलता है MediaTek का P60 processor और Realme 3 Pro में आपको मिलता है Snapdragon 710। तो बहुत ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर आपको मिलता है Realme 3 Pro में और Realme 3i के अंदर भी आपको काफ़ी अच्छा प्रोसेसर मिलता है 8000 के हिसाब से। अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको थोड़ा गेम वगैरह खेलना है तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। फिर भी आपको ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर Realme 3 Pro में ही मिलता है क्योंकि रेट में फ़र्क होने की वजह से। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती हैं सिर्फ 8000 में Realme 3i में और 14000 में Realme 3 Pro में।
चलिए बात कर लेते हैं आप सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों मोबाइल्स में से कौन सा खरीदना चाहिए, कौन सा नहीं। देखिए, सबसे पहले मैटर ये करता है कि आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ किस मोबाइल के अंदर ज़्यादा बेटर है। इसके अलावा आपका बजट कितना है। तो देखिए, अगर आपको बैटरी अच्छी चाहिए, आपके लिए बैटरी बैकअप सबसे ज़्यादा मैटर करता है तो तो आप आठ हज़ार में realme3i ही ले लीजिएगा। ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया बैटरी मिलती है। इसके अलावा अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल के डिज़ाइन की, तो डिज़ाइन भी आपको इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा अच्छा realme3i में ही मिलता है, क्योंकि इसके बैक पैनल पर स्क्रैचेज आपको बहुत ही ज़्यादा कम देखने को मिलते हैं Realme 3 Pro से। तो डिज़ाइन में भी आपको ज़्यादा बढ़िया मिलता है realme3i। इसके अलावा अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल की डिस्प्ले साइज़ की, तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो realme3i ही इसमें ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इसके अंदर ज़्यादा खास फर्क नहीं है डिस्प्ले के अंदर इन दोनों मोबाइल्स में। और realme3i आपको सिर्फ आठ हज़ार में ही मिल जाता है और इसके अंदर भी आपको उसी साइज़ में डिस्प्ले मिलती है, तो डिस्प्ले साइज़ के अंदर भी realme3i ज़्यादा अच्छा है। इसके अलावा अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल के प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, आपका इतना ज़्यादा हैवी यूज़ नहीं है, तो, तो आप realme3i ले लीजिएगा। लेकिन अगर आपका बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ है, आपको गेम वगैरह बहुत ज़्यादा खेलने हैं, तो, तो आप Realme 3 Pro ही लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल के कैमरे की, तो कैमरा दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल ही मिलता है, बाकी ज़्यादा बढ़िया मिलता है Realme 3 Pro के अंदर। तो ज़्यादा अच्छे कैमरे के लिए आप Realme 3 Pro ही लीजिएगा। और अगर आपके लिए मैटर करती है डिस्प्ले क्वालिटी, आपको कलर ज़्यादा अच्छे चाहिए, तो इन दोनों मोबाइल्स में आप Realme 3 Pro ही लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। रेट में फ़र्क होने की वजह से इस मोबाइल के अंदर आपको ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के अंदर डिस्प्ले मिलती है। अब हर एक चीज़ के हिसाब से देखा जाए तो ये दोनों ही मोबाइल्स अपनी अपनी जगह बहुत अच्छे हैं। तो आठ हज़ार के हिसाब से realme3i भी अच्छा है और चौदह हज़ार में Realme 3 Pro भी। लेकिन जो रेट के हिसाब से देखा जाए जिसमें आपको ज़्यादा बढ़िया फीचर्स मिलते हैं, वो मुझे लगा realme3i। सिर्फ आठ हज़ार के हिसाब से देखा जाए तो इस मोबाइल के अंदर आपको हर एक चीज़ बहुत बढ़िया मिलती है। तो मुझे इन दोनों मोबाइल्स में realme3i ज़्यादा अच्छा लगा। आप मुझे बताइएगा कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा। ये चीज़ आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिएगा, उसके साथ बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।